बेटी बचाओ, बेटी पराओ का नारा देनी के नौबत एक सुसाइटी में क्यों आई है? ये सवाल अपने आप से नहीं पूछेंगा? हमारे पेरेंस करजा उठाते तो बेटों के पढ़ाई के लिए? और बेटियों के विदाई के लिए? हमारी सुसाइटी में आग्याकारी सबसे बड़ा टाइटल है जो एक औरत को मिलता है बहु हो या बेटी? क्योंकि उसे सिर्फ और सिर्फ एक आदमी का कहना मानना होता है एक लड़की अपनी जिंदेगी में क्या करना चाती है? कैसे जीना चाती है? उसके लिए उसे किसी आदमी की पर्मिशन लेने की जरुरत नहीं होनी चाहिए उस दिन जेंडर एक्वालिटी होगी मेरी पहचान मैं हूँ